नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर सिंह आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का पुनः एक बार स्वागत करता हूँ। दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने भारत और उसकी स्थिति उस पर चर्चा की। तो दोस्तों, हम लोगों ने अपने पहले अध्याय को समाप्त किया है। उसी दोस्तों अध्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न आज हम उन पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, यह वीडियो आप लोगों की परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसीलिए दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। तो चलिए दोस्तों, हम लोग प्रश्नों पर चर्चा शुरू करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न है, भारत का प्रामाणिक समय और प्रामाणिक समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है। तो जो भारत का प्रामाणिक समय है, जो भारत की समय रेखा है, वह कहाँ से गुजरती है और उसका मेन बिंदु कौन सा है? तो दोस्तों, आपको मैंने बताया है कि जो भारत की मानक समय रेखा साढ़े साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा है, वह हमारे उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के नैनी से गुजरती है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, इसका सी नंबर सही हो जाएगा, इलाहा इलाहाबाद के समीप से। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है? तो दोस्तों, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम आईएसटी और Greenwich Greenwich mean time GMT, इसमें कितना अंतर है? ऑप्शन देखते हैं हम लोग दोस्तों। पहला ऑप्शन हमारा है पाँच घंटे दस मिनट, दूसरा ऑप्शन है हमारा पाँच घंटे बीस मिनट, तीसरा है पाँच घंटे तीस मिनट और चौथा है सात घंटे तीस मिनट। तो इसमें से आप लोग बताइएगा कौन सा आंसर सही होगा। तो इसमें से दोस्तों आंसर सही होगा सी नंबर, साढ़े पाँच घंटा। तो दोस्तों जो आईएसटी हमारा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम या जीएमटी से साढ़े पाँच घंटा प्लस में रहता, आगे रहता है। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न हमारा है, भारतीय प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का अंग था? तो दोस्तों हम लोगों का जो जो भारतवर्ष है यह जम्मू द्वीप का अंग था। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? जो भारत की स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई कितनी है? तो दोस्तों हमने अपनी पिछली क्लास में पढ़ा है कि भारत की जो स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर डी यह सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत के मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा है। जो भारत की मुख्य भूमि है इसकी दक्षिणी सीमा क्या है? तो आप लोग ऑप्शन देखिएगा, बताइए कौन सा सही होगा इसमें। इसमें से दोस्तों हम लोगों का ऑप्शन नंबर सी सही होगा। मुख्य भूमि की जो दक्षिणी सीमा है वह आठ डिग्री चार अंश आठ आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला प्रश्न हमारा दोस्तों है, भारतीय मानक समय आधारित है। भारतीय मानक समय आधारित है। तो इसमें से हम लोगों का कौन सा ऑप्शन सही होगा? दोस्तों हम लोगों का ऑप्शन सही होगा बी नंबर, जो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा है, यह हमारी भारतीय मानक समय रेखा मानी जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत की उत्तर से दक्षिण तक लंबाई कितनी है? तो भारत की उत्तर से दक्षिण तक लंबाई कितनी है? हम लोगों का ऑप्शन सही हो जाएगा कौन सा? ऑप्शन नंबर ए, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। तो भारत की उत्तर से दक्षिण लंबाई तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम लंबाई दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर होती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है? आप लोग ऑप्शन देखिएगा, आंसर आंसर बताइएगा। तो इसमें से दोस्तों ऑप्शन नंबर ए इकसठ सौ किलोमीटर भारतीय तटरेखा की लंबाई है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, द्वीपों सहित भारत के तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो इसमें से कौन सा आंसर सही होगा? दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर डी सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर, या डी नंबर हमारा सही होगा। तो दोस्तों आप लोग इससे पहला वाला प्रश्न जो भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है, वह इकसठ सौ किलोमीटर, छः हज़ार एक, एक सौ किलोमीटर होगी। और अगर द्वीपों सहित पूछ लिया जाए तो पूरी होगी हमारी सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। इसमें दोस्तों लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार सहित इन द्वीपों को भी शामिल किया जाता है, तब हमारी लंबाई तटरेखा की हो जाती है सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों इसमें हम लोगों का ऑप्शन नंबर बी दो पॉइंट चार प्रतिशत सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत के कितने राज्य समुद्र तटीय हैं? तो दोस्तों इसमें से हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें से दोस्तों हम लोगों का ऑप्शन बी सही होगा, नौ राज्य। भारत के नौ राज्य समुद्र तटीय हैं। अगला हम लोगों का क्वेश्चन है, किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो इसमें से ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो दोस्तों इसमें से ऑप्शन सही हो जाएगा गुजरात, सी नंबर। तो संपूर्ण भारत है इसकी, इसमें जो तटरेखा सबसे लंबी किसकी है? गुजरात की। आपको पता होगा इसकी तटरेखा कितनी है, बारह सौ चौदह पॉइंट सात किलोमीटर। और दूसरे नंबर पर कौन सा है? दूसरे नंबर पर आ जाता है दोस्तों हम लोगों का आंध्र प्रदेश, उसकी तटरेखा है नौ सौ तिहत्तर पॉइंट सात किलोमीटर। और तमिलनाडु की नौ सौ छः किलोमीटर है। तो सर्वाधिक किसकी हुई? गुजरात की।
अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, प्रायद्वीपीय भारत में किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा? प्रायद्वीपीय भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो दोस्तों यह प्रायद्वीपीय भारत इसमें पूछ रहा है तो इसका ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा सी नंबर, आंध्र प्रदेश। तो संपूर्ण भारत की अगर पूछी जाए तो उसमें दोस्तों गुजरात की होगी, अगर प्रायद्वीपीय भारत की पूछी जाए तो उसमें पहला नंबर आंध्र प्रदेश की होगी। और आंध्र प्रदेश की तटरेखा कितनी है? नौ सौ तिहत्तर पॉइंट सात किलोमीटर। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, निम्न भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो आप लोग देखिएगा इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है? आपको मैंने बताया है कि कौन कौन से राज्य उनसे कर्क रेखा गुजरती है और आप लोगों को मैंने मानचित्र से अच्छी तरीके से बताया है, आप लोगों को याद भी हो गए होंगे। तो इसमें से आप लोग आंसर बताइएगा कौन सा सही होगा। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा। तो दोस्तों आपको पता होगा कि इसमें से ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही होगा। इसमें option number D, option number E, इनमें से सभी यह हमारा सही होगा, क्योंकि जो कर्क रेखा है साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा या दोस्तों भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। और वो आठ राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात हमारा, उसके बाद राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये हमारे आठ राज्य हैं, इनसे कर्क रेखा गुजरती है। अगला दोस्तों हमारा प्रश्न है, किस राज्य की राजधानी कर्क रेखा के निकटतम है? तो मैंने आपको मानचित्र पर बताया था, इसमें कौन सा आंसर सही होगा? तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी, झारखंड की राज, राजधानी रांची, यह कर्क रेखा के बिल्कुल समीप स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, कर्क रेखा की सबसे ज़्यादा लंबाई किस राज्य में है? कर्क रेखा की सबसे ज़्यादा लंबाई किस राज्य में है? तो आपको बताया था हम, हमने कि कर्क रेखा की सबसे सबसे ज़्यादा लंबाई मध्य प्रदेश राज्य में और सबसे कम किसमें है? राजस्थान में। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, सबसे ज़्यादा लंबाई मध्य प्रदेश राज्य में है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, कर्क रेखा की स्थिति क्या है? तो आप लोग देखिए इसमें बताइएगा कि कर्क रेखा की स्थिति क्या है। तो हम लोगों का ऑप्शन सही हो जाएगा ए नंबर, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत की उत्तरी, भारत का उत्तरी बिंदु इंदिरा काल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो आप लोग बताइएगा कि जो इंदिरा काल हमारा उत्तरी बिंदु है यह किस राज्य या यूटी में स्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा दोस्तों डी नंबर, लद्दाख में। आपको पता है कि दोस्तों जो श्री अरे जम्मू कश्मीर और लद्दाख यह दोनों अब अलग हो गए हैं और दोनों यूटी हमारे हैं। तो अब जो हमारा इंदिरा काल उत्तरी बिंदु है यह जम्मू कश्मीर में ना होकर लद्दाख में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत का भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट कहाँ स्थित है? तो जो भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट है यह कहाँ स्थित है? तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? Option number D, Andaman Nicobar द्वीप समूह में। तो जो भारत का दक्षिणतम स्थान है इंदिरा पॉइंट, यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। और अगर मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कहा जाए तो वह हमारा कौन सा होगा? कन्याकुमारी में स्थित केप कोमोरिन। तो दोस्तों यह हमारा मुख्य भूमि का जो दक्षिणी बिंदु है वह केप कोमोरिन कन्याकुमारी में स्थित है। और अगर संपूर्ण भारत के द्वीपों सहित अगर पूछा जाए तो वह हमारा इंदिरा पॉइंट या पिग्मेलियन पॉइंट होगा। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम क्या है? तो आपको मैंने बताया इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम क्या है। तो ऑप्शन इसमें देखिएगा, पार्सन पॉइंट, इंदिरा काल, पिग्मेलियन पॉइंट, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा सी नंबर, पिग्मेलियन पॉइंट। तो इंदिरा पॉइंट यह अंडमान निकोबार में स्थित है और भारत का दक्षिणतम बिंदु है। और दोस्तों आपको पता होगा कि यह 2004 में जब सुनामी आई थी तब यह हमारा इंदिरा पॉइंट अब जलमग्न हो गया, समुद्र में डूब गया है। तो यह इंदिरा पॉइंट जो है यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, भारत वर्तमान में भारत में कितने राज्य व केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो आपको पता होगा इस समय वर्तमान में आप हमारे 28 राज्य और 8 यूटी हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, वर्तमान में भारत में कितने केंद्र शासित प्रदेश स्थलबद्ध हैं? तो दोस्तों वर्तमान में भारत के कितने राज्य, कितने केंद्र शासित प्रदेश स्थलबद्ध हैं? तो आप लोग बताइएगा इसमें कौन सा सही होगा। इसमें बी नंबर सही होगा चार। और वो चार केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन से हैं? जम्मू कश्मीर, लद्दाख, दिल्ली और चंडीगढ़, ये हमारे स्थलबद्ध केंद्र शासित प्रदेश हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, पुडुचेरी का माहे जिला किस राज्य में स्थित है? तो पुडुचेरी का माहे जिला किस राज्य में स्थित है? आपको बताया था कि जो पुडुचेरी है इसके चार डिस्ट्रिक्ट हैं और वह तीन राज्यों में स्थित हैं। तो इसमें से माहे जो डिस्ट्रिक्ट है यह हमारे केरल राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी। या केरल राज्य में स्थित है माहे डिस्ट्रिक्ट जो इसका है। और जो अदर थे वो जैसे माहे हमारा केरल में हो गया, उसके बाद यनम था वह आंध्र प्रदेश में स्थित था, पुडुचेरी और कराईकल यह तमिलनाडु में स्थित थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, सबसे छोटी समुद्र तटीय सीमा वाला राज्य कौन सा है? सबसे छोटी समुद्र तटीय सीमा वाला राज्य कौन सा है? तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा?
इसमें से ऑप्शन हमारा सही होगा बी नंबर, गोवा। गोवा राज्य की जो तट है, गोवा राज्य का वह सबसे छोटा है। और सबसे बड़ा किसका है संपूर्ण भारत में? तो वह हो जाएगा गुजरात राज्य। और अगर प्रायद्वीपीय भारत में पूछा जाए तब आंध्र प्रदेश। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ जो है और साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा एक दूसरे को कहाँ काटती हैं? तो दोस्तों ये जो साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ है कर्क रेखा और साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा ये एक दूसरे को कहाँ काटती हैं? ऑप्शन नंबर है रायपुर छत्तीसगढ़, दूसरा है सूरजपुर छत्तीसगढ़, तीसरा है जगदलपुर छत्तीसगढ़, चौथा है बिलासपुर छत्तीसगढ़। इसमें कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों? इसमें से आंसर नंबर बी सही होगा, सूरजपुर छत्तीसगढ़। तो कर्क रेखा और जो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा या सूरजपुर छत्तीसगढ़ में एक दूसरे को काटती हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, निम्न में कौन सा, कौन राज्य पाकिस्तान से सीमा नहीं, सीमा साझा करता है? निम्न कौन सा राज्य पाकिस्तान से सीमा साझा करता है? तो इसमें से दोस्तों आप लोग ऑप्शन देखिएगा, A number Rajasthan, B number Gujarat, C number Punjab और डी नंबर जम्मू कश्मीर और ई नंबर इनमें से सभी। तो इनमें से कौन सा राज्य है जो पाकिस्तान से सीमा साझा करता है? तो इसका आंसर नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर ई, इनमें से सभी। तो आपको पता होगा कि गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख ये सभी जो हैं पाकिस्तान से सीमा साझा करते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, किस देश की सीमा भारत से सर्वाधिक साझा होती है? तो वह कौन सा देश है जिसकी सीमा भारत से सर्वाधिक साझा होती है? पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश या नेपाल? तो इसमें से ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बांग्लादेश। बांग्लादेश की जो सीमा है वह भारत से सर्वाधिक साझा होती है। और यह कितनी साझा होती है, कितनी सीमा इसकी? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश की सीमा जो है वो भारत से साझा होती है, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। और आपको पता हो, होगा कि कौन-कौन से भारत के स्टेट हैं जो बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं। हमारा पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम ये बांग्लादेश से सीमा साझा करते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा, वर्तमान में भारत के कितने राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश देश की स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगे हुए हैं? तो दोस्तों आप लोग बताइएगा, भारत के कितने राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश देश की स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगे हुए हैं? सोलह, अठारह, तेरह, नौ। कौन सा आंसर सही होगा? इसमें से आंसर नंबर बी अठारह।
यह सही होगा दोस्तों। इसमें से आपको बता दूँ कि हमारे सोलह तो राज्य हो गए और दो यूटी होंगे। और दो यूटी कौन कौन से होंगे आपको पता होगा, दो यूटी हमारे होंगे केंद्र शासित प्रदेश जो हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख। तो ये दो केंद्र शासित प्रदेश हो गए और सोलह स्टेट हो गए। अगला प्रश्न दोस्तों हमारा है, निम्न में कौन सा राज्य भूटान से सीमा साझा नहीं करता? तो इसमें कौन सा राज्य है जो भूटान से सीमा साझा नहीं करता? Option number A Paschim Bengal, B Arunachal Pradesh, C Assam, D Meghalaya. इसमें कौन सा आंसर सही होगा? Answer number option number D Meghalaya. तो मेघालय इसमें सही होगा। बाकी दोस्तों भूटान से आपको पता होगा पश्चिम बंगाल सीमा साझा करता है, उसके बाद असम भी सीमा साझा करता है, अरुणाचल प्रदेश करता है और सिक्किम। यह दोस्तों चार जो स्टेट हैं वह भूटान से सीमा साझा करते हैं। और भूटान से सीमा की लंबाई कितनी है? छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न दोस्तों हम, हम लोगों का है, पूर्वोत्तर के सात राज्य, राज्य जो पूर्वोत्तर के सात राज्य हैं जिन्हें हम सेवन सिस्टर्स बोलते हैं, इनका भाई किस राज्य को कहा जाता है? तो इनका भाई किस राज्य को बोला जाता है? Option number A Assam, B Bhutan, C Sikkim, D Nagaland. आपको मैंने पिछली अपनी क्लासों में बताया था कि सेवन सिस्टर्स का भाई किसे बोला जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी सिक्किम राज्य को सेवन सिस्टर्स का भाई बोला जाता है। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। हम लोगों का अगला प्रश्न है, त्रिपुरा एवं बांग्लादेश के मध्य कौन सी रेखा स्थित है? सब लोग बताइएगा त्रिपुरा एवं बांग्लादेश के मध्य कौन सी रेखा स्थित है? रेड क्लिफ, शून्य रेखा, मैकमोहन रेखा, रेडोलिफ। तो इसका ऑप्शन सही होगा बी नंबर, शून्य रेखा। त्रिपुरा और बांग्लादेश के मध्य शून्य रेखा है। रेड क्लिफ भारत और पाकिस्तान के मध्य, मैकमोहन भारत और चीन के मध्य और रेडोलिफ नेपाल और भारत के मध्य। अगला प्रश्न दोस्तों हम लोगों का है, लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? आप लोग बताइएगा लक्षद्वीप कहाँ स्थित है? अरब सागर में, बंगाल की खाड़ी में, कच्छ की खाड़ी में, हिंद महासागर में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि लक्षद्वीप जो है ये हमारे अरब सागर में स्थित है और जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह यह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, अरब सागर। अगला प्रश्न दोस्तों हम लोगों का है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? जो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा है यह भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? पाँच, नौ, सात, आठ। तो आपको बताया था कि जो भारत की मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा या भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है तो इसमें से हम लोगों का ऑप्शन नंबर ए सही होगा, पाँच राज्यों से। और वो पाँच राज्य कौन कौन से हैं? पाँच राज्य, हमारा पहला होगा उत्तर प्रदेश, उसके बाद दोस्तों मध्य प्रदेश, उसके बाद कौन सा राज्य है, उसके बाद छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़ और उसके बाद उड़ीसा और अंत में आंध्र प्रदेश। तो ये पाँच राज्य हमारे हैं जो देशांतर रेखा पर स्थित हैं, जो भारत की मानक समय रेखा है। वही प्रश्न दोस्तों आगे दिया हुआ है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा जो है यह भारत के जिन राज्यों से गुजरती है उनका उत्तर से दक्षिण क्रम कौन सा सही है। आपको मैंने बताया था कि आप लोग मानचित्र से अच्छी तरीके से समझिएगा। मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी, लेकिन ये भी बताया था कि आप लोग ट्रिक पर मत जाइए। अगर आपसे क्रम लगाने को बोल देगा उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर, तो आप लोग वहीं आपको समझ में नहीं आएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इसमें कौन सा आंसर होगा? जो भारत की मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट देशांतर रेखा है, इसका उत्तर से दक्षिण क्रम कौन सा सही होगा? आप लोग देखिएगा इसका option number A Andhra Pradesh, Orissa, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, B Uttar Pradesh, Orissa, Chhattisgarh, Andhra Pradesh, Madhya Pradesh. C number है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। और डी नंबर है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो इसमें कौन सा आंसर सही होगा? तो इसमें दोस्तों हम लोगों का आंसर सही हो जाएगा सी नंबर। सबसे पहले हम लोगों का राज, राज्य पड़ता है उत्तर प्रदेश, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद छत्तीसगढ़ और फिर उड़ीसा और अंत में आंध्र प्रदेश। तो हम लोगों का यह उत्तर से दक्षिण क्रम हो गया। और अगर आपसे दक्षिण से उत्तर क्रम पूछ दे तो हम लोगों का सबसे पहले हो जाएगा आंध्र प्रदेश, उसके बाद उड़ीसा, फिर छत्तीसगढ़, फिर मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। आशा करता हूँ यहाँ तक आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा और प्रश्नों को आप अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों प्रश्न आप लोग इसमें हल करके और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताएँ। हम लोगों का अंतिम प्रश्न है, निम्न में कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश चीन से सीमा साझा नहीं करता? तो कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जो चीन से सीमा साझा नहीं करता? Option number A Ladakh, B Uttarakhand, C Jammu Kashmir, D Sikkim. इसमें कौन सा आंसर सही होगा? मैंने आपको मानचित्र पर ही इसको विशेष फोकस करके बताया था कि आप लोग इस, इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि कौन सा जो स्टेट या यूटी है जो चीन से सीमा साझा नहीं अब करता है। तो दोस्तों उसमें हम लोगों का जो जम्मू कश्मीर है वह अब चीन से सीमा साझा नहीं करता। जब जम्मू कश्मीर और लद्दाख विभाजित नहीं हुए थे तब तक तो जम्मू कश्मीर चीन से सीमा साझा करता था, लेकिन अब जब जम्मू कश्मीर और लद्दाख विभाजित होकर हमारे दो यूटी बन गए हैं। तो अब लद्दाख जो है वह तो चीन से सीमा साझा करता है, लेकिन जम्मू कश्मीर यह अब चीन से सीमा साझा नहीं करता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ यह जो प्रश्न हमारे थे आपने अच्छे तरीके से हल किए होंगे, क्योंकि हम, हमने पिछली क्लास में इसी से संबंधित संपूर्ण चर्चा की थी। तो दोस्तों, आप लोग अपना जो स्कोर कार्ड है वो कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएँ। आशा करता हूँ आप लोगों को यह सीरीज़ अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों, अगर आप लोगों को सीरीज़ अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलो तो चलो दोस्तों, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।